हे गाइस, मैं हूं आपके साथ Sachin mewar और आज हम चर्चा करने वाले हैं भारत चाइना विवाद के बारे में। भारत और चाइना के बीच में आपसी मतभेद जो हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इसके पीछे क्या कारण है, क्या वजह है? पूरा विश्व जो है वो कोरोना पेंडेमिक से जूझ रहा है। पूरे विश्व की इकोनॉमिक जो व्यवस्था है वो चरमरा चुकी है, लेकिन चाइना ऐसा क्यों कर रहा है, इसके पीछे क्या कारण है, क्या वजह है, इसको हम इस वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, चाइना जो है इस समय काफ़ी डैमेज में है, काफ़ी दबा हुआ है। उसका मुख्य कारण है कोरोना, और कोरोना की वजह से वो पूरे विश्व के निशाने पर है। इसलिए वो इससे ध्यान भटकाने के लिए कुछ ऐसा करना चाहता है ताकि जो उसकी खुद की जनता है उसका भी उससे ध्यान हटे। लेकिन उसके लिए उसने जो रणनीति अपनाई है वो साम्राज्यवाद की ओर इशारा करती है। लेकिन इस समय इसका जो कारण है, इसका जो मूल कारण है, उसको हम समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, चाइना ने बहुत ही एग्रेसिव तरीके से भारत को धमकी दी है। चाइना ने कहा है कि China warn India of economic repercussions if it support the US in cold war against China. यानी कि चाइना ने कहा है कि भारत जो है वो यूएस के जो कोल्ड वार है, इनका जो ट्रेड वॉर चल रहा है, उसको अगर सपोर्ट करता है तो चाइना भारत को इकोनॉमिक डैमेज देगा। ये चाइना ने भारत को धमकी दी है। यहाँ पर ये आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं, अभी हाल ही का आर्टिकल है ये। तो चाइना ने भारत को धमकाया है कि अगर उसने यूएस के साथ मिलकर ट्रेड वॉर में हिस्सा लिया या कोई ऐसी रणनीति बनाई जो चाइना के खिलाफ होगी तो चाइना जो है वो भारत को डैमेज पहुंचाएगा। ठीक है, काफ़ी कड़े शब्दों का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है। तो चाइना का जो ग्लोबल टाइम्स है, यानी कि यहाँ पर एक ही न्यूज़ चलता है ग्लोबल टाइम्स, तो यहाँ पर इस खबर को छापा गया है। इसके बाद देखिए, भारत और चाइना जो है, इन दोनों के सैनिक जो हैं वो बॉर्डर पर डटे हुए हैं। काफ़ी दिन हो गए, बताते हैं कि पाँच से छः हज़ार सैनिक जो हैं वो आमने सामने हैं लद्दाख में। तो यहाँ पर जो इंडियन सोल, सोल्जर्स हैं वो बैनर लगाए खड़े हुए हैं कि ये जो सीमा है वो हमारी है। और अक्सर होता है जब भी गर्मियाँ आती हैं तो जो सैनिक हैं वो पेट्रोलिंग करने नीचे जाते हैं, चाइना के जो सैनिक हैं वो नीचे आते हैं और ये आपस में यहाँ पर कोई बाउंड्री नहीं है, कोई पिलर नहीं है, तो ये अनुमानित रेखा है एक, और आपस में कई बार मतभेद उत्पन्न हो जाते हैं, लेकिन उनको सुलझा लिया जाता है। और जैसे ही ठंड आती है सैनिक जो है वो वापस उस जगह को छोड़ देते हैं, क्योंकि यहाँ पर इतनी भयंकर ठंड पड़ती है जो, क्योंकि ये जो पूरा एरिया है वो बंजर है, यहाँ पर जनसंख्या का बिल्कुल ना के बराबर है, तो इसलिए इस इलाके में कभी-कभी पेट्रोलिंग की जाती है। भारत पाकिस्तान की तरह यहाँ संवेदनशील नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हिंसा होती नहीं है अक्सर। लेकिन आखिर ये हो क्यों रहा है, चाइना क्यों ये विवाद खड़ा कर रहा है? देखिए, चाइना के साथ साथ नेपाल जो है वो भी चाइना को सपोर्ट कर रहा है, उसके पीछे भी क्या है, एक कारण है। मैं आपको समझाना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर आर्टिकल है China saves Nepal PM Oli government. ये देखिए, यानी कि अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ था, जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं ओली साहब, उनकी जो गवर्नमेंट थी वो अल्पमत में आ गई थी। तो चाइना ने क्या किया, जो सांसद थे उनके साथ बैक टू बैक मीटिंग की और इनके जो सांसद हैं उनको सीधा बोला कि देखो भाई आपको क्या चाहिए, उनसे मीटिंग की, उनको जो भी चाहिए उनकी डिमांड पूरी की चाइना ने, और जो ओली की जो गवर्नमेंट है इसको चाइना ने बचा लिया। यहाँ पर भारत की जो कूटनीतिक हार हुई थी, देखिए हमारे जो मीडिया चैनल हैं वो ऐसी रिपोर्ट को कवर नहीं करते, इसलिए उसकी जो ग्लोबल रैंकिंग है वो काफ़ी बेकार है। तो चाइना ने क्या किया, इनकी जो गवर्नमेंट है उनको बचा लिया। अब चाइना के हाथ में क्या है, नेपाल की गवर्नमेंट है। चाइना जब चाहे नेपाल की गवर्नमेंट को गिरा सकता है। दूसरा कारण क्या है, दूसरा इसके पीछे एक लॉजिक है कि जो मार्क्सवादी गवर्नमेंट होती है उसको भी इन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया है। तो अब जो ओली साहब हैं वो चाइना के कहने पर हर कोई स्टेटमेंट लगातार भारत के खिलाफ दे रहे हैं। दो दिन पहले ही नेपाल ने अपना एक नया मैप जारी जारी किया है, उसमें जो भारत का हिस्सा था यानी कि काला पानी लिपुलेख जो थी, ये जो जगह थी पहले भारत के हिस्से में थी, बहुत लंबे समय से भारत के हिस्से में थी। काले पानी की सज़ा दी जाती थी पहले, आपने history पढ़ी होगी, उसमें बहुत सारे लोगों को काली पानी की सज़ा दी। तो बहुत लंबे समय से ये जो हिस्सा है वो भारत के पास था। लेकिन नेपाल की गवर्नमेंट ने क्या किया है, अभी दो दिन पहले ही एक नया पॉलिटिकल मैप लेके आई है और उसमें जो काला पानी वाली ये जगह है इसको इन्होंने अपने मैप में दिखाया है कि ये जो हिस्सा है वो अब हमारा है। इससे क्या होगा, भारत और पाक जो नेपाल है उसके संबंध बिगड़ेंगे और वही चाइना चाहता है। वरना इतने सालों से ये जो लोग थे इस काले पानी की जगह थी, इसको क्या कर रहे थे, एक्सेप्ट कर रहे थे। लेकिन अब क्या हुआ, ऐसा क्या हो गया कि काला पानी के जो मैप का विवाद है ये सब कुछ जो है वो चाइना के कहने पर हो रहा है। अब यहाँ पर आगे देखिए, China has approve to remove to the two term limit. अब देखिए चाइना ने क्या किया, जो शी जिनपिंग साहब थे इनके पहले चाइना में एक रूल था कि सिर्फ दो बार ही कोई व्यक्ति जो है वो राष्ट्रपति बन सकता है। लेकिन चाइना का जो ये नियम था इसको क्या किया, बदल दिया गया। और शी जिनपिंग ने क्या किया, बड़ी चतुराई से अपने आप को लाइफ टाइम राष्ट्रपति बना लिया। कहाँ का, चाइना का। ठीक है, अब राष्ट्रपति बना लिया तो इसके संबंध में बहुत सारे जो लोग थे वो उनके मन में मतभेद थे कि ऐसा कैसे हो सकता है, एक जो व्यक्ति है वो पूरे जीवन भर के लिए राष्ट्रपति कैसे बन सकता है। लेकिन जब यहाँ पर वोटिंग हुई तो बहुत केवल दो, देखिए two delegates voted against the change, केवल दो लोगों ने इसके विरोध में वोट दिया और तीन लोग ऐसे थे उन्होंने कि वहाँ जाकर जाने से कोई फ़ायदा नहीं है, जब कोई सुनेगा ही नहीं, तो वो तीन लोग थे वो क्या हो गए, एबसेंट हो गए out of two nine sixty four votes. तो यहाँ पर जो दो हज़ार नौ सौ चौंसठ वोट हैं उसमें से दो ने शी जिनपिंग के खिलाफ वोट किया और तीन लोग ऐसे थे जिन्होंने वोट ही नहीं किया, वो आए नहीं, उनके कोई मतलब ही नहीं जाने से। और ये क्या है, लाइफ टाइम के लिए चाइना के प्रेसिडेंट चुन लिए गए। अब देखिए अभी भी बहुत सारे लोग थे उन्होंने दबे इनका सप, समर्थन तो दे दिया, क्योंकि अगर वो समर्थन नहीं करते तो फिर वो अगले सत्र के लिए यहाँ पर नहीं पहुँच सकते थे, क्योंकि चाइना की पॉलिसी होती ही ऐसी है। अब यहाँ पर लगातार इसके बारे में क्या है, जो जनता है उसमें लगातार ये बातें उठ रही थी कि ये क्या हुआ, चाइना की जो गवर्नमेंट है उसको डैमेज दे दिया। अब जो कोरोना वायरस चल रहा है, कोरोना के वायरस की वजह से चाइना की जो इकोनॉमिक सिस्टम है उसको काफ़ी डैमेज पहुंचा है और चाइना के लोग जो हैं वो शी जिनपिंग से क्या हैं, काफ़ी खफा हैं कि देखिए हमारा जो राष्ट्रपति है उस चाइना के जो लोग हैं उनके प्रति विश्व के लोगों का नज़रिया बदला है। बहुत सारे चाइना के लोग यूएस में काम करते थे, यूके में काम करते थे, ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, वहाँ से वो लोग अपने देश आ रहे हैं और बोल रहे हैं कि जो विदेश है, विदेशी जो लोग हैं वो हमारे साथ सही से व्यवहार नहीं कर रहे। तो जो वहाँ की जो जनता है वहाँ ये नेगेटिव न्यूज़ पहुँच रही है कि चाइना के प्रति जो दुनिया है वहाँ पर नफ़रत का माहौल बन रहा है। तो इसी के लिए शी जिनपिंग क्या है, अपनी कुर्सी बचाने के लिए लगातार ऐसे प्रयास कर रहे हैं ताकि वो कुछ ऐसा करके दिखा सके कि नहीं मैं अभी पावरफुल हूँ, मैं चाइना के विकास के लिए कुछ काम कर रहा हूँ, उसकी गौरव को बढ़ाने के लिए कोई काम कर रहा हूँ। इसलिए अपनी जनता का ध्यान बटाने के लिए चाइना जो है ये मेजर स्टेप लगातार उठा रहा है, क्योंकि शी जिनपिंग के पास और कुछ है नहीं। क्योंकि ऐसा कभी इतिहास में होता नहीं कि कोई व्यक्ति जो है वो सत्ता पर काबिज हो जाए और लंबे समय तक बना रहे, ऐसा होता नहीं, चाहे कितना ही फेमस क्यों ना हो, जनता एक दिन उससे क्या होती है, ऊब जाती है। दूसरा कारण क्या है, चाइना नहीं चाहता कि इंडिया जो है वो हांगकांग को लेकर कोई स्टेटमेंट दे, क्योंकि जब कश्मीर का विवाद हुआ था तो चाइना ने क्या किया था, बढ़ चढ़ कर उसमें हिस्सा लिया था और जो तीन सत्तर हटाई थी उसको अनैतिक करार दिया था। इसलिए ये चाहता है कि भारत जो है वो हांगकांग का जो विषय है उस पर बिल्कुल ना बोले। तो देखिए आप लोगों की क्या प्रक्रिया है, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, आपके इसके माध्यम से कुछ इस विवाद को समझने में मदद मिली तो thank you, धन्यवाद। अपनी प्रतिक्रिया जरूर देना।